दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले कि कैसे आप लोग Razorpay पे अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों, यहाँ पे सिंपल सा Razorpay पे अकाउंट क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको अपना क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है Razorpay. तो जैसे आप यहाँ पे Razorpay सर्च करेंगे, इसके बाद आपको यहाँ पे जो सबसे पहला वाला लिंक देखने को मिल जाएगा razorpay डॉट कॉम। तो सिंपल सा आपको यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ पे जो Razorpay की ऑफिशियल वेबसाइट है ये ओपन हो जाएगी। इसके बाद सिंपल सा आपको यहाँ पे साइन अप के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप यहाँ पे साइन अप के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पे एक ईमेल आईडी डालने के लिए पूछेगा। तो सिंपल सा आपको यहाँ से अपनी कोई भी एक ईमेल आईडी डाल देनी है। ईमेल आईडी डालने के बाद आपको यहाँ पे साइन अप के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ से एक पासवर्ड को सिलेक्ट कर लेना है। तो हम यहाँ से सिंपल सा एक पासवर्ड बना लेते हैं यहाँ पे। तो जैसे आप यहाँ पे पासवर्ड बना लेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पे क्रिएट अकाउंट के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप यहाँ पे क्रिएट अकाउंट के ऊपर क्लिक करेंगे, उसको बाद आपको यहाँ पे कुछ सेकंड तक वेट करना होगा और यहाँ से पासवर्ड सेव कर लेते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले यहाँ पे ऑप्शन आता है what is your business type. तो सिंपल से अगर आपका बिजनेस रजिस्टर्ड है तभी आप यहाँ से नीचे से कुछ भी सिलेक्ट करेंगे। अगर रजिस्टर्ड नहीं है तो आपको यहाँ पे सिंपल सा अनरजिस्टर्ड को ही सिलेक्ट कर लेना है। तो जैसे आप यहाँ पे अनरजिस्टर्ड को सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पे अपना पूरा नाम लिखना है और उसके बाद आपको यहाँ पे अपना कॉन्टैक्ट नंबर लिख देना है। तो इतना लिखने के बाद हम लोग यहाँ पे इसको नेक्स्ट कर देंगे। तो हम यहाँ पे अपना पूरा नाम लिख लेते हैं और यहाँ से अपना कॉन्टैक्ट नंबर लिख देते हैं। इतना लिखने के बाद आपको यहाँ पे सिंपल सा नेक्स्ट ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे, उसके बाद आपके यहाँ पे मेल पे एक वेरिफिकेशन कोड जाएगा। तो सिंपल सा आपको यहाँ पे अपनी मेल को लॉगिन कर लेना है और उसके बाद आपको यहाँ पे उस वेरिफिकेशन कोड को डाल देना है। तो सिंपल सा हम यहाँ से अपने मेल से वेरिफिकेशन कोड को यहाँ पे डाल देते हैं। मेल को डालने के बाद सिंपल सा ये आपका वेरीफाई हो जाएगा। इसके बाद सिंपल सा आपको यहाँ पे कुछ सेकंड तक वेट करना होगा और इसके बाद आपके यहाँ पे डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। इसके बाद पूछेगा एक्टिवेट योर अकाउंट, तो सिंपल सा आपको यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पे पूछेगा बिजनेस टाइप नॉट रजिस्टर्ड, मैंने सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं बिजनेस कैटेगरी, तो सिंपल सा आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है जिस भी कैटेगरी में आता है। तो जैसे मेरा यहाँ पे वेब डिजाइनिंग एंड डेवलपमेंट है तो हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपसे पूछेगा वेबसाइट ऑब्लिक ऐप यूआरएल, जहाँ पे आप इसको यहाँ पे पेस्ट करना चाहते हैं, जहाँ पे आप अपनी वेबसाइट में ऐड करना चाहते हैं इसको Razorpay को। तो अगर आपके पास कोई वेबसाइट है तो उसका आपको यहाँ पे यूआरएल लिख देना है। तो हम सिंपल से अपनी वेबसाइट का यूआरएल लिख देते हैं। तो इसके लिए हम अपनी वेबसाइट को ओपन कर लेते हैं यहाँ से धीरज हाईटेक। तो यहाँ से जैसे अपनी वेबसाइट को ओपन करते हैं, उसके बाद हम यहाँ से अपनी वेबसाइट का जो यूआरएल है उसको यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद हम यहाँ पे इसको पेस्ट कर देते हैं। पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है।
इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आता है बिजनेस डिटेल्स। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना पैन नंबर डाल देना है। इसके बाद जो भी आपका पैन कार्ड पे नेम है आपको यहाँ पे लिख देना है। इसके बाद यहाँ पे आता है बिलिंग लेवल। यहाँ पे बिलिंग लेवल में आपको वो नाम डाल देना है जो भी आपके ब्रांड का नेम है। इसके बाद आपको यहाँ पे एड्रेस डाल देना है, इसके बाद पिन कोड डाल देना है और इसके बाद आपको यहाँ से अपनी सिटी डाल देना है, इसके बाद स्टेट और इसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट एंड वेरीफाई के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप इतना करेंगे उसके बाद आपका यहाँ पे ये वेरीफाई हो जाएगा। इतना करने के बाद आपको यहाँ से इसको कट कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से केवाईसी को कंप्लीट करना होगा, क्योंकि जब तक आप केवाईसी को कंप्लीट नहीं करेंगे तब तक आप जो भी पेमेंट एक्सेप्ट करेंगे वो आपके bank account में नहीं जाएगा। तो सिंपल सा केवाईसी कंप्लीट करने के लिए आपको यहाँ पे फिल केवाईसी फॉर्म के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपको यहाँ से अपनी बैंक डिटेल्स डाल देनी है। जैसे आपको यहाँ पे सबसे पहले आपका नाम डालना है जो भी आपके bank account में है। इसके बाद आपको यहाँ से उसका एफसी कोड डाल देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे अकाउंट नंबर डाल देना है और इसके बाद एक बार फिर से आपको यहाँ पे अकाउंट नंबर डाल देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। तो हम सिंपल सा यहाँ से डाल लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सिंपल सा बैंक डिटेल्स को डालने के बाद आपको यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे एड्रेस वेरिफिकेशन के लिए आपको यहाँ पे अपना आधार कार्ड अपलोड करना होगा। उसके बाद सिंपल सा आपको यहाँ पे एड्रेस प्रूफ में सबसे पहले आपको यहाँ से आधार कार्ड को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद जो भी आधार कार्ड का आपका जो फ्रंट का पेज है उसको यहाँ से अपलोड करना है। तो यहाँ से सिंपल सा क्लिक टू अपलोड के ऊपर क्लिक कर देते हैं और मैंने इसको यहाँ से पहले से रखा हुआ, तो हम यहाँ से इसको सबसे पहले फ्रंट वाला सिलेक्ट कर लेते हैं। फ्रंट वाला सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ से इसको बैक वाला भी सिलेक्ट कर लेना है। तो हम यहाँ से बैक वाला भी सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद आपको सिंपल सा यहाँ पे ओपन कर देते हैं। दोनों को अपलोड करने के बाद सिंपल सा आपको यहाँ पे सबमिट फॉर्म के ऊपर क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद आपको यहाँ पे सिंपल सा टिक कर देना है। टिक करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट फॉर्म के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे इसके बाद आप यहाँ पे गो टू डैशबोर्ड पे जाएंगे, क्योंकि हम लोग यहाँ पे केवाईसी कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद सिंपल सा आपका यहाँ पे केवाईसी रिव्यू होगा। तो जैसे आपका यहाँ पे केवाईसी रिव्यू हो जाएगा उसके बाद हम यहाँ पे इसको ओके गॉट it कर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपका हम लोगों ने यहाँ पे केवाईसी सबमिट कर दिया है। इसके बाद ये Razorpay आपका वेरीफाई करेगा, उसके बाद आपके पास एक मैसेज आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप लोग बहुत ही इजी तरीके से Razorpay पे अपना बहुत ईजी तरीके से अकाउंट बना सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ से पेमेंट की लिंक क्रिएट करके आप जिससे भी पेमेंट लेना चाहते हैं ले सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.